सो हेलो गाइज, कैसे हो आप सब? I hope आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों आज के वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप फोन में आने वाले गंदे नोटिफिकेशन को हमेशा के लिए ब्लॉक कर सकते हो। क्योंकि गाइज काफी टाइम ऐसा होता है कि हमारा फोन घर का कोई मेंबर यूज कर रहा होता है या घर के बच्चे यूज कर रहे होते हैं और उसी टाइम पे क्रोम ब्राउजर में काफी सारे गंदे नोटिफिकेशन आ जाते हैं जो कि बच्चों के लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं है। ठीक है, इस वीडियो में आपको पूरा डिटेल में बताने वाला हूं कि आखिर ये नोटिफिकेशन आते कहां से हैं, कैसे आप इनको हमेशा के लिए ब्लॉक कर सकते हो। गाइज आज का ये वीडियो आप सभी के लिए काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है, जरूरी है। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को ध्यान से देखना, पूरा देखना और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आप दोस्तों हम सबसे पहले ये जान लेते हैं कि आखिर ये गंदे नोटिफिकेशन आते कहां से हैं। गाइज आप पूरे दिन में क्रोम ब्राउजर में काफी सारे वेबसाइट सर्च करते होंगे, वेबसाइट को ओपन करते होंगे, लिंक पे क्लिक करते होंगे। गाइज जब आप वेबसाइट को ओपन करते हो तो आपको एक पॉपअप मिलता है अलाउ और ब्लॉक का। ठीक है गाइज, वो नोटिफिकेशन का पॉपअप रहता है, अगर आप उसको गलती से अलाउ कर दोगे तो जो वेबसाइट है वो आपको नोटिफिकेशन देने लगता है। ठीक है, इसी वजह से हमारे पास काफी सारे गंदे नोटिफिकेशन आने लगते हैं। अब चलिए मैं आपको बताता हूं कि कैसे आपको इसको ब्लॉक करना है। सिंपली आपको क्रोम ब्राउजर को ओपन करना है। इसके बाद गाइज आपको यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको सेटिंग में जाना है। इसके बाद गाइज आपको यहाँ पे काफी सारे ऑप्शन मिलेंगे। ठीक है, आपको नीचे स्क्रॉल करना है, नीचे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा साइट सेटिंग, आपको इस पे क्लिक करके इसको ओपन करना है। ठीक है, अब आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन का ऑप्शन मिलेगा, आपको इसको ओपन करना है। अब गाइज जितने भी नोटिफिकेशन आपने अलाउ किए हैं, जितने भी वेबसाइट को आपने नोटिफिकेशन का परमिशन दिया है, वो वेबसाइट आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। ठीक है, आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने दो वेबसाइट ब्लॉक कर रखे हैं, हम इस पे क्लिक करते हैं और आप यहाँ पे ये देख सकते हो दो वेबसाइट है। ठीक है, सिंपली आपको वेबसाइट पे क्लिक करना होगा और आपको यहाँ पे ब्लॉक और अलाउ का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको सिंपली उसको ब्लॉक कर देना है। तो ऑलरेडी यहाँ पे मैंने इन दोनों को ब्लॉक कर रखा है। आप यहां से इनको रिमूव भी कर सकते हो, अलाउ कर सकते हो, ब्लॉक भी कर सकते हो। ठीक है, अगर आपको लगता है कि यही वो वेबसाइट है जो हमें बार बार नोटिफिकेशन भेज रहा है, सिंपली गाइस आपको उस वेबसाइट को यहां से ब्लॉक कर देना है। जैसे गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो अलाउ में गूगल डॉट कॉम है। ठीक है, अगर हमें इसका नोटिफिकेशन ब्लॉक करना है तो सिंपली आपको इस पर क्लिक करना होगा और यहाँ पे अलाउ ब्लॉक आपको मिल जाएगा। सिंपली आपको वेबसाइट को ब्लॉक कर देना है। इस तरह गाइस आपको उस वेबसाइट को ब्लॉक कर देना है जो आपको बार बार गंदे नोटिफिकेशन भेज रहा है। तो गाइस इस तरह आप बहुत ही आसानी से गंदे नोटिफिकेशन देने वाले वेबसाइट्स को ब्लॉक कर सकते हो और आप यहाँ पे देख भी सकते हो कि किस वेबसाइट को आपने अलाउ किया है, किसको आपने ब्लॉक किया है। ठीक है गाइस, उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दो यार, चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं ऐसे ही नए नए एप्लीकेशन रिलेटेड, नए नए ट्रिक्स रिलेटेड, नए नए सेटिंग्स रिलेटेड वीडियो बनाता रहता हूँ। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।